नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। Welcome back to my YouTube channel Arup Kumar Giri. तो देखिए दोस्तों, जितने भी यहाँ पर रेलवे के एस्पिरेंट्स हैं, जो लोग काफ़ी दिनों से रेलवे भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, आप सभी के लिए एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ यहाँ पर निकल कर आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, फाइनली यहाँ पर रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की तरफ से RPF SI and constable examination 2024 का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है यहाँ पर जारी कर दिया गया है। रेलवे भर्ती बोर्ड की तरफ से आप लोग का ऑफिशियल नोटिफिकेशन, जिसका आप लोग काफ़ी दिनों से इंतजार कर रहे थे, RPF SI and constable भर्ती परीक्षा की, उसका फाइनली ऑफिशियल वैकेंसी यहाँ पर जारी कर दी गई है ऑफिशियल वेबसाइट में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट डिटेल्स वाइज यहाँ पर देखने वाले हैं ऑफिशियल वैकेंसीज के बारे में, इसलिए वीडियो कहीं भी स्किप मत कीजिएगा, कंप्लीट देखिएगा। और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहाँ पर शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, हम लोग सबसे पहले आ चुके हैं यहाँ पर अपनी पहली नोटिफिकेशन पे। आप लोग देख सकते हो government of India, ministry of railways, railway recruitment board, C E N R P F zero one two thousand twenty four slash देकर। अब नीचे स्क्रॉल करेंगे तो recruitment of sub inspector executive in railway protection force and railway protection special force, RPF and RPSF. नीचे स्क्रॉल करेंगे आप लोग को ओपनिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन दिख जाएगा 15/4/2024 से आप लोग ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हैं। यहाँ पर क्लोजिंग डेट रहेगी आपकी 14/5/2024 रात के ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक। डेट ऑफ मॉडिफिकेशन विंडो आप लोग का ओपन रहेगा 15/5/2024 से लेकर 24/5/2024 तक। नीचे आप लोग देख सकते हो यहाँ पर सब इंस्पेक्टर की पोस्ट है दोस्तों, सेवन सीपीसी की पोस्ट है, लेवल 6 की। इनिशियल पे है आपकी यहाँ पर पैंतीस हज़ार चार सौ, मेडिकल स्टैंडर्ड रहेगा आपका बी वन और एज रहेगा 20 से 28 साल एज लिमिट रहने वाली है। टोटल वैकेंसीज जो यहाँ पर RPF SI के लिए जारी की गई है दोस्तों, चार सौ बावन वैकेंसीज जारी की गई है। This includes a relaxation of 3 years in age beyond the prescribed age limit as one time measure due to COVID nineteen pandemic. आप लोग को 3 साल का यहाँ पर एज रिलैक्सेशन दिया गया है। ऐसे आप लोग को पता है कि 20 से 25 साल तक ही रहती है यहाँ पर एज लिमिट RPF SI की, बट यहाँ पर 28 साल तक कर दी गई है। नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे, इसके सारे डिटेल्स आप लोग के गिवन रहेंगे, कैसे आप लोग को अप्लाई करना है, क्या एज लिमिट से सारे डिटेल्स आप लोग को यहाँ पर मिल जाएंगी। इसके अलावा आपके एग्जाम्स के रिलेटेड जो है सारी इन्फॉर्मेशन भी यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। अब सबसे पहले हम लोग यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो फॉर्म फिलअप की जो आपकी फ़ी है दोस्तों वो आपकी 500 रहने वाली है यहाँ पर, ठीक है। और S C, S T, ex serviceman, female minorities और इकोनॉमिकल बैकवर्ड क्लासेस EBC के लिए आपकी 250 यहाँ पर फी रहने वाली है, जो कि बाद में आप लोग को रिफंड कर दी जाएगी। मोड ऑफ पेमेंट आपका ऑनलाइन रहने वाला है, ठीक है। इसके बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हो माइनॉरिटीज़ में क्या क्या आने वाले हैं, आप लोग यहाँ पर चेक कर सकते हो, ठीक है। नीचे स्क्रॉल डाउन आप लोग करोगे, आप लोग को रिफंड का प्रोसेस पता है, पहला एग्जाम आप लोग दोगे यानी टीयर 1 का आप लोग एग्जाम दोगे तो आप लोग को रिफंड यहाँ पर मिल जाएगी। अब देखिए आप लोग यहाँ पर पीईटी और जो आपका पीएमटी टेस्ट होगा उसके रिगार्डिंग यहाँ पर दी गई है, मेल और फीमेल कैंडिडेट्स के रिगार्डिंग, ये सब आप लोग चेक कर लीजिएगा। और इसके ऊपर मैं एक डिटेल्ड वीडियो आप लोग के लिए जरूर बना दूंगा, फिजिकल के लिए आप लोगों को कैसे प्रिपरेशन करना है, एग्जाम के लिए कैसे प्रिपरेशन करना है, सब कुछ। अब चलिए हम लोग कांस्टेबल के नोटिफिकेशन पे यहाँ पर चलते हैं।
तो देखिए दोस्तों, हम लोग आ चुके हैं ऑफिशियल कांस्टेबल का नोटिफिकेशन पर RPF zero two two thousand twenty four. नीचे स्क्रॉल डाउन करते ही आप लोग देख पाओगे इनका भी ऑनलाइन एप्लीकेशन आपके पंद्रह चार दो हज़ार चौबीस से लेकर चौदह पाँच दो हज़ार चौबीस तक रहने वाली है। मॉडिफिकेशन डेट पंद्रह पाँच दो हज़ार चौबीस से चौबीस पाँच दो हज़ार चौबीस तक रहेगी। कांस्टेबल लेवल थ्री की आपकी सेवन सीपीसी पर रहेगी। इनिशियल पे इक्कीस हज़ार सात सौ रहने वाली है। मेडिकल स्टैंडर्ड दोस्तों आपकी बी वन रहेगी। एज आपका जो रिक्वायर्ड रहेगा एज लिमिट अठारह से अट्ठाईस साल और टोटल वैकेंसीज यहाँ पर आई है दोस्तों चार हज़ार दो सौ आठ वैकेंसीज। नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे आप सारी डिटेल्स आप लोग को यहाँ पर इस वैकेंसीज के रिगार्डिंग मिल जाएगी। इसमें भी तीन साल का आपको एज रिलैक्सेशन प्रोवाइड किया गया है। बाकी कैटेगरी वाइज आप लोग यहाँ से देख सकते हो। इसमें भी फॉर्म फिलअप करने के लिए दोस्तों आपका सेम फाइव हंड्रेड रुपीज़ लगेगा और two fifty rupees for the minorities and the benefited class. ठीक है, नीचे आप लोग मोड ऑफ पेमेंट आप लोग का ऑनलाइन रहने वाला है, आप लोग मोड ऑफ पेमेंट कर सकते हो। ठीक है, इसके बाद भी आप लोग का यहाँ पर भी पीईटी और पीएमटी के रिगार्डिंग सारे डिटेल्स दिए गए हैं। इसमें जो है थोड़ा सा पीईटी जो टेस्ट होता है दोस्तों वो एसआई के मामले में थोड़ा सा टफ होता है, तो आप लोग को इसके लिए अच्छे से प्रिपरेशन करना है। इसके ऊपर मैं एक डिटेल्ड वीडियो जरूर बना दूंगा आप लोग के लिए, उसके लिए घबराना नहीं है। तो ये है दोस्तों आप लोग का RPF constable and RPF SI का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो ही आज जो है ऑफिशियल वेबसाइट में प्रकाशित किया गया। उम्मीद है दोस्तों ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी। काफ़ी अच्छी वैकेंसीज दोस्तों, पैंतालीस सौ से भी अधिक वैकेंसीज यहाँ पर जारी की गई है आरपीएफ के तरफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन में। तो जितने भी इच्छुक कैंडिडेट्स है कृपया इस फॉर्म के लिए अप्लाई जरूर करें। कोई भी डाउट रहेगी कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, वहां से टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।